नॉर्मली बच्चे कंफ्यूज भी रहते हैं इसमें डेप्रिसिएशन और Devaluation. इस इकोनॉमिक सीरीज में एक और कंफ्यूजन वाला टॉपिक है। तो दोनों का जो मतलब है बच्चों वो एक ही रहता है। डेप्रिसिएशन का भी मतलब मूल्य में कमी आना और Devaluation का भी मतलब मूल्य में कमी आना, लेकिन दोनों को एक दूसरे की जगह इंटरचेंजेबली हम यूज नहीं कर सकते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग डेप्रिसिएशन और Devaluation को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, डेप्रिसिएशन और Devaluation समझने के पहले हमें यह समझना होगा कि आखिर करेंसी एक्सचेंज होता कैसे है। तो करेंसी एक्सचेंज के दो तरीके आज की डेट में है। एक को है फिक्स Exchange Rate सिस्टम और दूसरा Floating Exchange Rate सिस्टम। जब हम फिक्स Exchange Rate सिस्टम बोल रहे होते हैं, नॉर्मली पैक्ड रेट भी बोलते हैं इसे, इसका मतलब क्या होता है कि मैंने अपनी करेंसी की वैल्यू फिक्स कर रखी है। जैसे उदाहरण के तौर पर चाइना अपनी करेंसी की वैल्यू अपने आप से डिसाइड करता है दूसरी करेंसीज के रिस्पेक्ट में क्या होगा, यानी एक चाइनीज युआन कितने डॉलर के बराबर होगा ये कौन डिसाइड कर रहा है, चाइना की गवर्नमेंट डिसाइड कर रही है और ये अपनी मर्जी से डिसाइड कर रही है। तो ये जो सिस्टम है ये क्या कहलाएगा, फिक्स Exchange Rate सिस्टम कहलाएगा। ठीक बात है। और फ्लोटिंग का मतलब क्या होता है कि जो इकोनॉमिक फैक्टर्स है, लाइक कंट्री की ग्रोथ है, इन्फ्लेशन है, एक्सपोर्ट्स है, इकोनॉमी की हेल्थ है, इसके बेसिस पर हर करेंसी की डिमांड और सप्लाई क्या होगी, बढ़ती और घटती रहेगी। ठीक बात है। इसलिए फ्लोटिंग वर्ड हमने यूज किया है ना, बढ़ती और घटती रहेगी। तो दो तरह के Exchange Rate सिस्टम हो गए। करेंसी की वैल्यू, किसी देश की करेंसी की वैल्यू वो देश खुद या उसके बिहाफ पे उसका सेंट्रल बैंक डिसाइड कर सकता है, या वो करेंसी फ्रीली मार्केट में हो और उस कंट्री की इकोनॉमी, उस कंट्री के प्रोडक्ट, डिमांड, सप्लाई इसके आधार पर बढ़ घट रही हो। तो याद रखिए, जब सरकार खुद डिसाइड कर रही है तो क्या बोला, फिक्स्ड रेट, और जब इकोनॉमिक कंडीशन से डिसाइड हो रहा है तो क्या, Floating rate. क्लियर, इतनी बात क्लियर हो गई। तो दो तरह से होते हैं, फिक्स्ड और फ्लोटिंग। अगला पॉइंट देखिए, थोड़ा सा इस पॉइंट को समझिएगा। डेप्रिसिएशन होता क्या है, एक छोटे से एग्जाम्पल से समझे। एक डॉलर आपको अस्सी रुपए का मिलता है, ठीक है। कुछ दिनों बाद ऐसी कुछ कंडीशन बनी कि वही एक डॉलर अब आपको नब्बे रुपए का मिल रहा है। यानी पहले आपने अस्सी रुपए में एक डॉलर खरीदा था, अब नब्बे रुपए में एक डॉलर खरीद रहे हो, यानी एक डॉलर खरीदने के लिए ज्यादा पैसा पे करना पड़ रहा है। ठीक बात है। तो हम देखें तो रुपए की वैल्यू कम हो गई है, डॉलर का डिमांड बढ़ा, रुपए का डिमांड कम हुआ, इसीलिए डॉलर की डिमांड ज्यादा हो गई, डॉलर की वैल्यू ज्यादा हो गई और रुपए की वैल्यू कम हो गई। तो करेंसी डिप्रिसिएशन क्या है? Currency depreciation is the fall in the value of a currency.
Floating exchange rate में अगर किसी करेंसी की वैल्यू कम होती है तो उसे हम क्या नाम दे रहे हैं, करेंसी डेप्रिसिएशन या डेप्रिसिएशन कह रहे हैं। तो रुपी डेप्रिसिएशन का सीधा सा मतलब ये हो गया कि रुपए की वैल्यू डॉलर या किसी अन्य करेंसी की तुलना में कम हो गई है। ठीक बात है। इसे दूसरी तरह से समझें कि रुपए की वैल्यू डॉलर की तुलना में कमजोर हो गई है या रुपया अब कमजोर हो गया है। क्लियर हो गया। तो Floating Exchange Rate सिस्टम में करेंसी की वैल्यू में कमी आना क्या कहलाता है, डेप्रिसिएशन कहलाता है। एग्जाम्पल मैंने आपको क्लियर समझा ही दिया है कि मान लीजिए एक डॉलर अस्सी रुपए का था और कुछ दिनों बाद वही एक डॉलर एट्टी सेवन रुपीज का हो गया, तो ये करेंसी की क्या कहा जाएगा, डेप्रिसिएशन कहा जाएगा। ठीक है। Devaluation का भी मतलब यही हुआ। Devaluation का भी मतलब क्या हुआ, करेंसी की वैल्यू में कमी आना। देखिए अब बस अंतर इतना है कि डेप्रिसिएशन कहां पे होगा, जहां पे Floating Exchange Rate सिस्टम होगा, और Devaluation कहां पे होगा, जहां पे fixed exchange rate सिस्टम होगा। क्लियर। इसका उल्टा भी समझ, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1993 तक fix exchange rate system use करती थी। आज की डेट में हम लोग कैसा यूज सिस्टम यूज कर रहे हैं, Floating Exchange Rate सिस्टम कर रहे हैं, जबकि चाइना अभी भी क्या कर रहा है, फिक्स Exchange Rate सिस्टम पे ही काम कर रहा है। तो डेप्रिसिएशन का उल्टा एप्रिसिएशन और Devaluation का उल्टा रिवैल्यूएशन। क्लियर हो गया। इंपैक्ट के मामलों की बात करें तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं, यानी जो प्रभाव डेप्रिसिएशन का पड़ेगा वही प्रभाव Devaluation का पड़ेगा। क्लियर। तो अगले में, अगले लेक्चर में हम लोग इस बात को पूरा डिस्कशन करेंगे कि डेप्रिसिएशन का इंपैक्ट क्या होता है और Devaluation का इंपैक्ट लगभग सिमिलर है, बट कहां कहां ये अंतर परसिस्ट करता है।